Daily current affairs के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज तारीख है इक्कीस फरवरी दो हज़ार बीस और हमारा जो एपिसोड नंबर है पाँच सौ तिहत्तर है। Current Affairs का ये जो वीडियो है मैं रोज सुबह चार बजे हमारे जो चैनल्स हैं पिनाकल और Frontier I A S उन पर आपके लिए अपलोड कर देती हूँ। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आपने बेल आइकन पर क्लिक नहीं किया है, तो आप चैनल के साथ जुड़िए, चैनल को सब्सक्राइब करें और रोज सुबह रोज सुबह चार बजे ये वीडियो देखें। साथ ही साथ हमारी जो वेबसाइट्स हैं S S C C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम, उन्हें भी आप visit करें। वीडियो को आप अंत तक देखिए और अंत में मैं आपसे क्विज के दो क्वेश्चंस पूछूंगी, उनका भी आप उत्तर दें और वीडियो के दौरान भी मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछूंगी जो प्रीवियस वीडियो से रिलेटेड है, ताकि आपका रिविजन हो जाए। उनके उत्तर भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में देंगे। यहाँ पर आपके सामने प्रीवियस क्विज के दो क्वेश्चंस हैं, ये देखिए। और प्रीवियस क्विज में आपसे क्या पूछा गया है, पहला प्रश्न देखो, भारत के नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? नियुक्त किया गया है संजय कोठारी को, पहला प्रश्न। दूसरा है कि विश्व सामाजिक न्याय दिवस ये कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है बीस फरवरी को। ये दोनों हमारे प्रीवियस क्विज के क्वेश्चंस थे और आपने से अधिकतर लोगों ने सही उत्तर दिया। आज का पहला प्रश्न है, जो राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट है उसके अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? ये आपसे पूछा गया है और उत्तर है यहाँ पर हमारा महंत नृत्य गोपाल दास। ये हमारा आंसर है। आंसर जो है यहाँ डी होगा। हाल ही में आपको पता है कि ये राम मंदिर ट्रस्ट है जो बना था, ओके। और राम मंदिर ट्रस्ट की जो पहली बैठक है वो हुई है हाल ही में, जिसमें कि जो महंत नृत्य गोपाल दास है इनको ट्रस्ट का अध्यक्ष घोषित किया गया है। और साथ ही साथ जो है वहां पर चंपत राय को महासचिव बनाया गया है और वहीं कोषाध्यक्ष का पद जो है वो गोविंद देवगिरी महाराज को दिया गया है। और जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पूर्व प्रधान सचिव हैं नृपेंद्र मिश्रा, उनको भवन निर्माण समिति का चेयरमैन बनाया गया है। तो प्रश्न एक ये हमारा उत्तर है, आंसर यहाँ पर डी है। और अब आप महंत नृत्य गोपाल दास जो है इनकी तस्वीर देखिए, ये यहाँ पर इनकी तस्वीर है। चलते हैं अगले प्रश्न पर। ये हमारा दूसरा प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस दो हज़ार बीस की थीम क्या है? ये हमारा क्वेश्चन नंबर टू है। आंसर यहाँ पर हमारा सी है, लैंग्वेजेस विदाउट बॉर्डर्स। ये हमारा आंसर है, आंसर यहाँ पर सी होगा, लैंग्वेजेस विदाउट बॉर्डर्स। आप याद रखिएगा। सबसे पहले तो जो अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस है ये भाषाई बहुभाषावाद और सांस्कृतिक विविधता के बारे में लोगों के बीच में जागरूकता जो है फैलाता है। अब आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि ये कब मनाया जाता है, आपको तारीख बता देती हूँ। ये मनाया जाता है इक्कीस फरवरी को, ये तिथि है जिस दिन ये मनाया जाता है। दो हज़ार बीस का जो अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस है वो शांति शांतिपूर्ण संवाद और सामाजिक समावेश को बढ़ावा देने में योगदान देगा और इसकी थीम है लैंग्वेजेस विदाउट बॉर्डर्स। ये आप याद रखिएगा। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता देती हूँ कि हम में से अधिकतर लोगों की जो मातृभाषा है वो हिंदी है, तो हिंदी जो है वो दुनिया में बोली जाने वाली तीसरी सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा है। तो नंबर तीन पोजीशन पर हिंदी है। नंबर एक पोजीशन पर कौन है? नंबर एक पोजीशन पर अंग्रेजी है और नंबर दो पोजीशन पर क्या है? नंबर दो पोजीशन पर जो है यहाँ पर चीनी तथा मैंडरिन भाषा है। ये दोनों है नंबर दो पोजीशन पर। ये था हमारा क्वेश्चन नंबर टू। ये देखिए यहाँ पर इससे संबंधित तस्वीर, International Mother Language Day twenty twenty, theme है हमारा लैंग्वेजेस विदाउट बॉर्डर्स। आगे चलते हैं। तीसरा प्रश्न, पेंशन कोष नियामक एवं विकास प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ये हमारा थर्ड थर्ड क्वेश्चन है। सुप्रीतम बंदोपाध्याय, ये उत्तर होगा। आंसर यहाँ पर जो है वो D, D is going to be the right answer. सरकार ने सुप्रीतम बंदोपाध्याय को पेंशन कोष नियामक एवं विकास प्राधिकरण का चेयरमैन नियुक्त किया है। एक आधिकारिक आदेश के अनुसार मिस्टर बंदोपाध्याय जो हैं उनके नाम को मंत्रिमंडल की जो नियुक्ति समिति है उसने मंजूरी दे दी है। अब मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूँ P F R D A के बारे में कि ये पेंशन कोष नियामक एवं विकास प्राधिकरण जो है ये सरकारी और निजी कर्मचारियों द्वारा संगठित और असंगठित क्षेत्र से सदस्यता प्राप्त राष्ट्रीय पेंशन योजना को विनियमित करने के लिए उन्नीस सितंबर दो हज़ार तेरह को पारित किया गया था ये P F R D A अधिनियम। तो ये जानकारी है इसके बारे में। Question number three, Supritam Bandopadhyay, ये यहाँ पर तस्वीर है उनकी। और अब हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। यहाँ पूछा गया है, एकल उपयोग प्लास्टिक से मुक्त होने वाला भारत का पहला हवाई अड्डा कौन सा बन गया है? अक्सर मैं इस तरह के प्रश्न जो है वो आपके साथ कवर कराती हूँ कि बताइए वो कौन सा राज्य है जिसने सिंगल यूज प्लास्टिक पर बैन लगाया, जिसमें स्ट्रॉज वगैरह आते हैं। और यहाँ पर पूछ रहे हैं कि वो कौन सा हवाई अड्डा है जो इससे मुक्त हो गया है, ये पूछा गया। चौथा प्रश्न है, इंदिरा गांधी अंतरराष्ट्रीय नई दिल्ली, ये हमारा हवाई अड्डा है। आंसर यहाँ पर जो है हमारा बी है, इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। दिल्ली में स्थित इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है उसको एकल प्लास्टिक से पूरी तरह से मुक्त होने की घोषणा कर दी है। ऐसा करने वाला देश का पहला हवाई अड्डा ये बन गया है। तो क्वेश्चन नंबर फोर आंसर यहाँ पर बी होगा, B is the right answer. मैं यहाँ पर आपसे एक रिवीजन क्वेश्चन पूछना चाहूंगी। आप मुझे बताइए कि बिदर हवाई अड्डा हाल ही में ये चर्चाओं में था क्योंकि यहाँ से पहली सीधी उड़ान को हरी झंडी दिखाई गई थी। आप मुझे बताएंगे कि ये जो बिदर हवाई अड्डा है, ओके, ये जो एयरपोर्ट है ये भारत के कौन से राज्य में लोकेटेड है? ये प्रश्न है आपके लिए। क्वेश्चन नंबर फोर। अगला प्रश्न, यहाँ पर पूछा गया है, खेलों से संबंधित प्रश्न है कि एशियाई फुटबॉल परिसंघ दो हज़ार बाईस महिला एशियाई कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? ये पांचवा प्रश्न है और उत्तर जो है यहाँ पर हमारा भारत होगा। ए जो है ये हमारा राइट आंसर है, A is the right answer. Bharat दो हज़ार बाईस ए एफ सी महिला एशियाई कप की मेजबानी करेगा। एशियन फुटबॉल कन्फेडरेशन की महिला समिति ने मलेशिया के कुआलालंपुर में ये घोषणा की है। इसके अलावा मैं आपको यह भी याद दिला दूं कि भारत को इस साल के अंत में फीफा महिला अंडर सेवनटीन विश्व कप की मेजबानी भी करनी है और साथ ही साथ भारत जो है वो एफ I H junior पुरुष विश्व कप दो हज़ार इक्कीस की भी मेजबानी करेगा। ये हमारा प्रश्न पांच। यहां पर आपसे पूछा गया है नॉर्थ ईस्ट सतत विकास लक्ष्य कॉन्क्लेव दो हज़ार बीस ये किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? छठा प्रश्न है ये और इसको आयोजित किया जाएगा असम में। आंसर यहां पर जो है हमारा ए है। नीति आयोग जो है सतत विकास लक्ष्य कॉन्क्लेव दो हज़ार बीस उत्तर पूर्वी राज्यों की भागीदारी, सहयोग और विकास का आयोजन गुवाहाटी में असम सरकार Tata Trust United States Development Programme के साथ वहां पर मिलकर किया जा रहा है। अब ये कब से कब तक होगा ये भी आपको बता देती हूँ। ये चौबीस से छब्बीस फरवरी दो हज़ार बीस तक तीन दिवसीय कार्यक्रम है जो गुवाहाटी में होगा। इसमें असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम, त्रिपुरा के मुख्य संयुक्त राष्ट्र के सम, जो बहुत सारे समन, समन्वयक हैं वो भी इसमें उपस्थित होंगे। ये जानकारी थी इस प्रश्न के बारे में, क्वेश्चन नंबर सिक्स के बारे में। आपको तस्वीर दिखा देती हूँ, ये देखिए S D G conclave twenty twenty. आगे चलते हैं। यहाँ पर असम राज्य जो है आपको मैप में नजर आ रहा है, ये देखिए ये असम है। कैपिटल दिसपुर है, गवर्नर जगदीश मुखी है, चीफ मिनिस्टर सर्बानंद सोनोवाल है, लेजिस्लेचर यूनिकैमरल है एक सौ छब्बीस सीटों वाला। यूनेस्को की बात करें अगर हम यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट की तो काजीरंगा नेशनल पार्क उसमें आता है। फोक डांसेस की बात करें तो बीहू डांस जो है यहाँ का महत्वपूर्ण फोक डांस है। साथ ही साथ अगर मैं बात करती हूँ नेशनल पार्क्स की, Kaziranga national park, Manas national park, Rajiv Gandhi national park, Orang national park, Dibru national park यहाँ पर लोकेटेड है। आपको एक रिवीजन क्वेश्चन भी यहाँ पर करवाया जा रहा है, ध्यान से सुनना और मुझे बताइए आप कमेंट सेक्शन में लिखकर कि कौन से राज्य ने गणतंत्र दिवस परेड दो हज़ार बीस के लिए सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार जीता है। ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताओ। अगला प्रश्न है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने कितने वर्ष की अवधि के लिए भारत के बाईसवें विधि आयोग को मंजूरी दी है? ये प्रश्न आपके सामने, उत्तर यहाँ पर हमारा होगा तीन। सी जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर है।
केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में बाईसवें विधि आयोग के गठन को मंजूरी दी गई है। इसका कार्यकाल सरकारी राजपत्र में गठन के आदेश के प्रकाशन की तिथि के से तीन वर्ष की अवधि के लिए होगा, जो जटिल कानूनी मसलों पर सरकार को सलाह देगा। तो यहाँ पर उत्तर हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन के लिए आंसर जो है यहाँ पर सी है। जो विधि आयोग है ये भारत सरकार द्वारा समय समय पर गठित एक गैर सांविधिक नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल जो बॉडी है, इसके बारे में ये जानकारी है। आगे चलते हैं, ये प्रश्न सात था। Haji Ali Dargah trust world book of records में शामिल होने वाली दुनिया की पहली दरगाह बन गई है। आप मुझे बताइए कि हाजी अली जो दरगाह ट्रस्ट है ये है कहां पर लोकेटेड? क्वेश्चन नंबर एट है। आंसर यहाँ पर हमारा जो है वो मुंबई है। डी हमारा राइट आंसर है, Mumbai is the right answer. Haji Ali Dargah trust को world book of records London द्वारा सूचीबद्ध किया गया है। ये दुनिया में सबसे अधिक विजिटिंग तीर्थ स्थलों में से एक बन गया है और पांच सौ बावन साल पुराना इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर जो है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। ये दुनिया का पहला दरगाह ट्रस्ट है जिसे world book of records London में शामिल किया गया है। Question number eight, answer Mumbai. और ये देखिए यहाँ पर हाजी अली की तस्वीर भी मैं आपको दिखा रही हूँ। साथ ही साथ थोड़ी अतिरिक्त जानकारी भी आपको दे देती हूँ कि नवंबर दो हज़ार सोलह में महिलाओं को हाजी अली दरगाह में प्रवेश करने की अनुमति दी गई थी, यानी कि उससे पहले दो हज़ार सोलह से पहले महिलाओं को इसमें प्रवेश करने की अनुमति तक नहीं थी। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। खैर एनीवेज यहाँ पर हमने बात की है मुंबई की। मुंबई राजधानी है महाराष्ट्र की। आज आप मुझे कमेंट सेक्शन में महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर, महाराष्ट्र के गवर्नर, महाराष्ट्र के डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर जो है वो, और महाराष्ट्र की कैपिटल, इन सब के बारे में कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। यहाँ पर प्रश्न जो है वो आपको दिया गया है कि बीस फरवरी को किस पूर्वी राज्य का स्थापना दिवस मनाया जाता है। हम स्थापना दिवस मनाते हैं अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम का। तो उत्तर यहाँ पर क्या हुआ? उत्तर जो है यहाँ पर डी हुआ। D is the right answer. पूर्वोत्तर राज्य अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम बीस फरवरी को अपना राज्य दिवस मनाते हैं। ओके, साथ ही साथ एक और इंटरेस्टिंग जानकारी देती हूँ, हालांकि वीडियोस में ये पहले कवर भी कराई गई है। इक्कीस जनवरी जो है, देखो बीस फरवरी को तो दो राज्य मना रहे हैं और जो इक्कीस जनवरी है उस दिन तीन राज्य अपना स्थापना दिवस मनाते हैं। ये तीन राज्य कौन कौन से हैं? एक तो है हमारा नॉर्थ ईस्ट का मणिपुर, दूसरा है हमारा मेघालय, ओके बादलों वाला, और उसके बाद है हमारा त्रिपुरा। ये तीन राज्य कब स्थापित किए गए थे? इक्कीस जनवरी को। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। यहाँ पर आप देखिए मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश, इनका स्टेटहुड डे कब बनता है? बीस फरवरी को। अब मिजोरम की राजधानी ऐजवाल है। ओके, उसके बाद यहाँ पर गवर्नर कौन है? गवर्नर जो है यहाँ पर उनका नाम है P S Sreedharan Pillai. Chief minister यहाँ पर जोरमथंगा है। Murlen national park, Dampa tiger reserve और Tawi wild life sanctuary Mizoram में लोकेटेड है। बात करते हैं अगर अरुणाचल प्रदेश की तो ईटानगर राजधानी, B D Mishra governor, Pema Khandu chief minister, Rajya Sabha में एक सीट, लोकसभा में दो। रंगांडी बांध और यहाँ का फेमस बांध है और बारदो चाम यहाँ का इंपॉर्टेंट फोक डांस है। अगला क्वेश्चन देखो, भारत के परमाणु ऊर्जा आयोग ने हाल ही में किस राज्य में लिथियम भंडार का पता लगाया है? ये हमारा अंतिम प्रश्न है और पता लगाया गया है कर्नाटक में। आंसर यहाँ पर सी है। भारत के परमाणु ऊर्जा आयोग के शोधकर्ताओं को कर्नाटक के बेंगलुरु में चौदह हजार एक सौ टन के लिथियम भंडार वहां पर पाए गए हैं। और लिथियम जो है ये एक दुर्लभ धातु है, इसका उपयोग जो है हम इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए बैटरी बनाने के लिए करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टेन ये हमारा उत्तर था कर्नाटक। अब मैं आपको ले आती हूँ समरी कीवर्ड्स पर। समरी कीवर्ड्स देखिए, समरी कीवर्ड्स में जो राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट है उसके प्रेसिडेंट बने हैं Mahant Nritya Gopal Das. International mother language day twenty twenty की थीम है लैंग्वेज विदाउट बॉर्डर्स। चेयरमैन बने हैं P F R D A के सुप्रीतम बंदोपाध्याय। पहली first India free India free use of single use plastic, यानी कि वो अंतरराष्ट्रीय वो हवाई अड्डा जो सिंगल यूज प्लास्टिक से फ्री हो गया भारत का पहला, उसका नाम है हमारा इंदिरा गांधी इंटरनेशनल। दो हज़ार बाईस का A F C women's Asia cup ये जो है भारत में आयोजित होगा। North East sustainable development goals conclave twenty twenty Assam में आयोजित। बाईसवां लॉ कमीशन ऑफ इंडिया बना तीन वर्षों के लिए। हाजी अली दरगाह जो है इसने प्रवेश किया है वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में, ये मुंबई में स्थित है। बीस फरवरी को अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम जो है अपना स्थापना दिवस मनाते हैं। लिथियम रिजर्व्स जो हैं ये पाए गए हैं कर्नाटक में। ये हमारे समरी कीवर्ड्स जिनके माध्यम से सारा वीडियो रिवाइज हो गया है। यहाँ पर है आपका quiz for the day. Quiz for the day का प्रश्न देखिए, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस दो हज़ार बीस की थीम क्या है? राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? ये जो दो प्रश्न हैं इनका उत्तर आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख कर दीजिए। इसके अलावा जो मैंने वीडियो के दौरान पूछा है उसका उत्तर भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख कर दें। वीडियो आपको पसंद आई होगी मुझे उम्मीद है, तो आप लाइक बटन पर क्लिक करें, जितना संभव हो सके आप वीडियो को शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। I wish you all the best. Thank you so much for watching. Bye bye.